आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों IAS की फ्री तैयारी के इस महा क्लास में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी को कल रात में ये जानकारी दी गई थी कि IAS की जो फ्री क्लासेस हैं वो आज दिन में शुरू की जाएंगी, ठीक है। तो उसी क्रम में आज हम आपके लिए शुरू करने जा रहे हैं UPSC की फ्री क्लासेस, IAS का फ्री पूरा सिलेबस आपको हम यहाँ पढ़ाने वाले हैं और सारी जानकारी हम आपको यहाँ साझा करेंगे। देखिए दोस्तों, जो लोग UPSC की फ्री तैयारी करना चाहते हैं, IAS की फ्री तैयारी करना चाहते हैं, वो यहाँ हमसे जुड़कर पूरी तैयारी फ्री कर सकते हैं। ये मोटी-मोटी जानकारी आपके लिए मैं यहाँ साझा कर देता हूँ, ठीक है। देखिए, हमारी जो क्लासेस हैं वो फ्री चल रही हैं, पहले से भी चल रही हैं, लेकिन अब फ्री जो आपकी क्लासेस हैं वो फ्रेश बैच शुरू हुआ है, जिसकी सात क्लास अभी हो चुकी है और आज ये आपकी आठवीं क्लास है, ठीक है। सात जो पहली सात क्लास हो चुकी हैं वो आप देख पाएंगे इसी चैनल पर, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सात वीडियोस के प्लेलिस्ट की लिंक दी गई है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो देख लें, लेकिन इस वीडियो जो आज क्लास लेक्चर होगा उसे देखने के बाद उसे आप देख सकते हैं, ठीक है। ये नया लेक्चर है, नई शुरुआत है, एकदम जीरो से शुरू करेंगे। एकदम जीरो से कहने का मतलब यह है टॉपिक एकदम नया है, ठीक है। आपको पूरी बुक्स मटेरियल आपको फ्री मुहैया कराई जाएंगी। किस तरह से कराई जाएंगी UPSC की पूरी तैयारी आपको, वो हम मैं आपके साथ अभी बीच में ही साझा करूंगा, वीडियो के बीच में ही पढ़ाते वक्त ही साझा करूंगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले जो आपको सुविधाएं मिलेंगी वो आपको थोड़ा-थोड़ा बता दूं, उसके बाद क्लास की शुरुआत करते हैं। देखिए, आप बहुत से बच्चे बुक्स के अभाव में तैयारी नहीं कर पाते हैं, पैसों के अभाव में तैयारी नहीं कर पाते हैं, तो ये अभाव अब आपके साथ खत्म होने वाले हैं, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं पैसों की समस्याएं, किताब खरीदने की समस्याएं, सारी समस्याओं का समाधान हम करेंगे, ठीक है। लेकिन शुरू करते हैं इस लेक्चर को। बीच में मैं बताऊंगा आपको किस तरह से क्लासेस कैसे मिलेंगी, टाइमिंग क्या है, किस तरह से, सब कुछ बताऊंगा, लेकिन क्लास शुरू करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, हम यहाँ पे इससे पहले हमने आर्टिकल 18 तक देख लिया, आज नया आर्टिकल, आर्टिकल 19 हम शुरू कर रहे हैं, स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल मैं लिख देता हूं, आर्टिकल 19, स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार। जो बच्चे एकदम नए हैं, पॉलिटी को कुछ नहीं जानते, जीरो से जानते हैं, अभी पॉलिटी के बारे में अगर आप शून्य हैं तो मेरा दावा है इस वीडियो को देखने के बाद, इस क्लास को करने के बाद आप आज से उत्तर लिखने की स्थिति में आ जाएंगे, आप आज से आंसर लिखने की स्थिति में आ जाएंगे। और कमेंट सेक्शन में ये भी बताएं आप कि हमारे पढ़ाने का तरीका कैसा है, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा समय लेकर शुरू करते हैं क्लास को। देखिए आर्टिकल 19 आज हम शुरू कर रहे हैं, 18 तक हमने डिस्कशन कर लिया है सातवीं क्लास में, लेकिन जो लोग नए जुड़े हैं, अभी तक नहीं क्लासेस किए हैं, उनको भी ये क्लास नई नई एकदम नई है, एकदम नए तरीके से समझ में आएगी, ठीक है। चलिए आर्टिकल 19 हम शुरू करते हैं। देखिए जो आर्टिकल 19 है, मोटे तौर पर हम इस आर्टिकल को वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के रूप में देखते हैं। मोटे तौर पर किसने, यानी कि बोलने की स्वतंत्रता, वाक एवं अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, व्यक्ति की स्वतंत्रता के रूप में हम मोटे तौर पर इस आर्टिकल को देखते हैं, ठीक है। अब देखिए इस आर्टिकल, ये आर्टिकल बहुत बड़ा है, बहुत विस्तृत, बहुत ब्रॉड आर्टिकल है और आपके UPSC के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ये आर्टिकल कंट्रोवर्शियल भी रहा है और राइट टू फ्रीडम, ये जो आपका स्वतंत्रता का अधिकार है, जिसमें बोलने का अधिकार, बहुत से अधिकार आ जाते हैं इसमें, ठीक है। तो ये कैसे क्या है, तो ये इस वजह से भी UPSC के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और परीक्षा में ऐसे प्रश्न इस एमसीक्यू पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए देखिए जो आर्टिकल 19 मैंने आपको बताया कि वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मोटे तौर पर ये है, ठीक है। अब देखिए इसको मैं थोड़ा इरेज करता हूं और इसको आगे बढ़ाता हूं। देखिए आर्टिकल आपका जो आर्टिकल आपका आर्टिकल 19(1A ये जो है, ठीक है, ये जो आर्टिकल 19(1A है वो आपको किस चीज़ की स्वतंत्रता देता है? वाक एवं अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अब देखिए ये हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा कि ये क्या लिखा हुआ है, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अब लेकिन इस वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में क्या-क्या चीज़ें शामिल होती हैं, तो भैया आप देख लें, इसमें बहुत सी चीज़ें शामिल होती हैं। कौन-कौन सी? सबसे पहला प्रेस की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता। अब इस प्रेस में कौन-कौन से आ जाएंगे, आ, मैं इरेज करता हूँ। स्वतंत्रता, स्वतंत्रता। अब इस प्रेस की स्वतंत्रता में कौन-कौन से आ जाते हैं भैया? इसमें प्रिंट मीडिया आ जाएगी, कौन सी आ जाएगी? प्रिंट मीडिया आ जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ जाएगी इसमें, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इसमें आ जाती है। तो ये दोनों ही प्रेस की स्वतंत्रता में आते हैं, प्रिंट मीडिया भी as well as electronic media, ठीक है। अब देखिए इसी के अंतर्गत आपके दूसरे में आपको पुस्तक लिखने की स्वतंत्रता, पुस्तक लिखना भी इसी श्रेणी में आता है, ठीक है। इसी के अंतर्गत फिर अगले पॉइंट में मैं मोटा-मोटा आपको डिस्कस कर रहा हूं, फिर ब्रीफ अभी एंटर करता हूं उसमें ब्रीफ में। ना बोलने की स्वतंत्रता, ये देखिए ना बोलना, यदि आप नहीं बोलते हैं तो इसकी भी स्वतंत्रता है। ऐसा नहीं है कि आपको, आप कहीं शांत हैं और आप नहीं बोलना चाहें तो ये भी आपके किस में आता है, आपका स्वतंत्रता का अधिकार में आता है, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में ये भी आता है, ठीक है। फिल्में बनाना, फिल्में बनाना, ये सारी स्वतंत्रताएं, ठीक है, किसमें आती हैं, आपकी वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में, ठीक है। ये नोट डाउन करते चलें, ठीक है। अब लेकिन, लेकिन ये जो स्वतंत्रताएं हमें दी गई हैं, सारी स्वतंत्रताएं हमें दी गई हैं, इन स्वतंत्रताओं में कुछ प्रतिबंध भी लगे हुए हैं, प्रतिबंध भी लगे हुए हैं। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी बोलकर चले जा सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो किसी के लिए, नहीं, ऐसा नहीं है। अब वो प्रतिबंध क्या है, वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जब आप पढ़ाई कर रहे हो तो बहुत डिटेल में पढ़ना जरूरी है, और जब तब जब आप UPSC की तैयारी करो, इतनी विस्तृत परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो मैं इसे इरेज करता हूं और क्या-क्या प्रतिबंध लगाए गए हैं, अ, संविधान में ना बोलने की स्वतंत्रता पर क्या प्रतिबंध है वो हम आप डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, इसी पर कुछ प्रतिबंध भी लगाए गए हैं। क्या प्रतिबंध हैं वो हम देखते हैं। तो मोटे तौर पर हम हेडिंग डालते हैं। देखिए, आपको लिखने जो मैं यहाँ बोल रहा हूँ वो लिखते भी चलें, अपने नोट्स इस तरह से बनाते चलें। वो आपके अपने नोट्स होंगे, अपने शब्दों में होंगे, आपके अपनी भाषा में होंगे वो नोट्स। और जब आपका एग्जाम आपके पास करीब होगा, चाहे आप छोटे मोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे UPSC की कर रहे हो, चाहे स्टेट पीएससी की कर रहे हो, कोई भी एग्जाम होगा, जब आपके पास अपने नोट्स होंगे तो आप फिंगर पर होंगे ये टॉपिक्स, ये टॉपिक्स आपके फिंगर पर होंगे, आप इसी तरीके से उसे रिकॉल कर सकोगे और आसानी से परीक्षा में इसको उतार सकोगे अपने कॉपी पर, ठीक है। चलिए देखिए, कुछ प्रतिबंध भी लगे हुए हैं। किस पर प्रतिबंध लगे हुए हैं? ये जो अधिकार मिले हैं, कौन से? ये जो वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिली है ना, इस पर कुछ क्या लगे हुए हैं? प्रतिबंध भी लगे हुए हैं। प्रतिबंध किस पर लगे हुए हैं? संविधान में बोलने, बोलने की स्वतंत्रता, स्वतंत्रता पर प्रतिबंध है, ठीक है, बैन है, ठीक है। वो क्या-क्या बैन है, क्या-क्या प्रतिबंध है वो देखिए। देखिए, सबसे पहला, राष्ट्रीय संप्रभुता एवं अखंडता। बात को समझे, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है क्योंकि भैया बहुत कंट्रोवर्शियल है। राष्ट्रीय संप्रभुता, संप्रभुता एवं अखंडता। अब बात को समझे, ये एक ऐसा अखंडता, जब कभी, जब कभी देखिए, बोलने की स्वतंत्रता तो हम सभी को मिली हुई है, बोलने की स्वतंत्रता तो हम सभी को मिली हुई है, हम बोल सकते हैं, कोई हमें रोक नहीं सकता, कोई भी सरकार नहीं रोक सकती, पुलिस प्रशासन नहीं रोक सकता, कोई भी शासन का कोई भी अंग आपको बोलने पर नहीं रोक सकता। लेकिन, लेकिन, लेकिन बात को समझें आप, जब बात राष्ट्रीय संप्रभुता की आती है, यानी कि जब बात नेशन की आती है, जब बात हमारे राष्ट्र की आती है, तब यदि आप राष्ट्र के विरुद्ध जाकर कुछ ऐसी स्टेटमेंट देते हो, ऐसी स्पीच देते हो जो हमारे राष्ट्र के खिलाफ हो, हमारे नेशन को तोड़ते हैं, ऐसे शब्द, ऐसे वक्तव्य जो आप बोलते हो हमारे नेशन के खिलाफ होंगे, तो ऐसे समय पर आप पर क्या होगा, प्रतिबंध लगाया जा सकता है। बात को समझें। अब ये बहुत कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, किस बात का, जेएनयू का मुद्दा आपने सुना होगा, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय का। वहां पर राष्ट्रीय संप्रभुता और अखंडता के आ, कुछ लोग कहते हैं कि आ, बोलने के अधिकार, इसमें बहुत सी कंट्रोवर्सी भी है, बोलने के अधिकार पर कई लोग मिसयूज इसका कर लेते हैं और राष्ट्र के खिलाफ भी बोलना शुरू कर देते हैं, नारा लगाना शुरू कर देते हैं। तो कई बार क्या होती हैं, सरकारें जो होती हैं वो इस आर्टिकल के तहत जो राष्ट्रीय संप्रभुता और अखंडता का जो इसके खिलाफ जो बोलेगा उस पर कार्रवाई भी होती है। तो कई बार सरकारें इसका मिसयूज भी करती हैं, बोलने पर प्रतिबंध लगा देती हैं। कई बार लोग इसका मिसयूज करते हैं कि बोलने की आज़ादी मिली है तो राष्ट्र के खिलाफ ही बोल देते हैं। तो बहुत कंट्रोवर्शियल टॉपिक है। तो ये प्रतिबंध लगाया गया राष्ट्रीय संप्रभुता और अखंडता के खिलाफ अगर कोई बोलता है तो इस पर आपके बोलने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। ठीक है, अब देखिए यहीं पर एक और पॉइंट है, एक और पॉइंट है, मैं पेन को चेंज करता हूँ, एक और पॉइंट है, देखिए एक मिनट, देखिए यहीं पे बात आती है राष्ट्रीय सुरक्षा की, बात को समझे, राष्ट्रीय सुरक्षा की बात आती है। राष्ट्रीय सुरक्षा यानी कि अगर राष्ट्रीय सुरक्षा के आप ऐसे स्टेटमेंट दे रहे हो जिससे हमारे नेशनल सिक्योरिटी पर खतरा हो, तो ऐसी कंडीशन में आपके बोलने पर भी क्या लगाया जाता है, प्रतिबंध लगाया जा सकता है। ठीक है, राष्ट्रीय सुरक्षा के खिलाफ अगर आप नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ बोलते हो, ठीक है, ऐसा और ऐसा प्रतीत होता है कि ये स्टेटमेंट आपकी राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा पहुंचा सकती है। वही लोक व्यवस्था, बात को समझें, लोक व्यवस्था, ठीक है, लोक व्यवस्था यानी कि हमारा हाँ, जो व्यवस्थाएं, व्यवस्थाओं का क्रम है, अगर उनके खिलाफ आप बोलते हो तो ये भी हमारा क्या है, आपका प्रतिबंध लगाया जा सकता है। और आप ये बहुत ही गौर करने वाली बात है कि ये जो तीसरा बिंदु है लोक व्यवस्था, वो हमारे मूल संविधान में नहीं है। यानी कि जब हमारे संविधान का निर्माण किया गया था तो इसमें ये टॉपिक नहीं जोड़ा गया था कि ये जो टॉपिक है कि लोक व्यवस्था के खिलाफ अगर आप कुछ इस तरह से बातें करते हो, टिप्पणी करते हो, तो उस पर प्रतिबंध आप लगाया जा सकता है। तो ये ये हमारे जब संविधान बना था तो उस समय नहीं आ, लिखा गया था संविधान में, लेकिन बाद में इसे जोड़ा गया कि लोक व्यवस्था, ठीक है। तो ये सारी पॉइंट्स हैं, ये सारे पॉइंट्स क्या हैं हैं। चौथा है सदाचार, बात को समझिए, यदि आप सदाचार, ये सारे पॉइंट हैं सदाचार, अगर ये सदाचार के खिलाफ किसी व्यक्ति के सदाचार पर आप ऐसा होता है कि आप बोल रहे हो और आप अहित में जा रहा है, तो इस पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है आपके बोलने पर। तो ये कुछ खासा पॉइंट्स हैं, ठीक है। वहीं देखिए मैं यहीं पे चौथा पांचवा पॉइंट डालता हूं। देखिए नैतिकता पर, यदि आप नैतिकता पर कुछ निगेटिव बोल रहे हैं, प्रतिबंध गलत बोल रहे हैं, तो इस पर भी क्या है, प्रतिबंध आपके बोलने पर लगाया जा सकता है। इसी के साथ साथ अपराध को बढ़ावा देना, बात को समझें, अपराध को बढ़ावा देना यानी कि आप अपराध को बढ़ावा देना, बढ़ावा देना, यदि आप ऐसे कुछ स्टेटमेंट दे रहे हैं जिस पर क्रिमिनल एक्टिविटी बढ़ती है, तो भैया क्या होगा, इस पर आपके बोलने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। इसी के साथ साथ मानहानि, मानहानि यानी कि डिफेम करना किसी को, बात को समझें, यदि आप किस ऐसे स्टेटमेंट देते हैं जिस पर किसी व्यक्ति समूह को मानहानि होती है, उसका, उसके मन पर हानि पहुंचती है, तो ऐसे पर भी आपको क्या लगाया जा सकता है, आपके बोलने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। इसी के साथ साथ और भी पॉइंट्स हैं, विदेशी राज्यों से मित्रतापूर्ण संबंध अगर बनाते हैं आप, देखिए विदेशी राज्यों से, राज्यों से आप लिख लेंगे, मैं बोल देता हूं, मित्रतापूर्ण संबंध अगर जैसे मान लेते हैं कि कोई ऐसी राज्य है, पाकिस्तान हो गया जिससे हमारे देश की हालात अच्छे नहीं चल रहे हैं, अगर उस राज्य से आप अच्छे मित्रतापूर्ण संबंध बनाते हैं तो ऐसी स्थिति में भी आपके बोलने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। और जो आपका नौवां बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है वो ये है, ये नौवां मैं डालता हूं, ये है कि भैया न्यायालय की अवमानना, अगर आपके न्यायालय के नियमों की उल्लंघना करते हैं, न्यायालय के की अवमानना करते हैं, तो इस पर भी क्या हो सकता है, प्रतिबंध लगाया जा सकता है। किस पर? आपके बोलने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो ये सारी चीजें क्या हैं, आर्टिकल आपके वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत आती हैं। अब देखिए आपके एग्जाम में कोई भी टॉपिक हो गया, ये एमसीक्यू के रूप में डाल सकते हैं, ये एमसीक्यू के रूप में डाल सकते हैं, ये एमसीक्यू के रूप में डाल सकते हैं। सदाचार, नैतिकता, अपराध, ये सारे पॉइंट्स में से किसी एक को पॉइंट को भी अगर आपने मिस कर दिया और आपके ऑप्शन के रूप में आपके पास आ गया अन्य शब्दों में, ये किसी शब्दों में आ सकते हैं बदल बदल कर। देखिए UPSC के एग्जाम की सबसे खास बात यह है कि पूछता आपको वहीं से है, लेकिन शब्दों के उलट फेर में इस तरह से आपको फंसाता है ये कमीशन कि आप उत्तर सही नहीं दे पाते हो।
पता तो सभी को होता है, मोटे-मोटे सिलेबस को हर कोई पढ़ा होता है, लेकिन उत्तर देने की क्षमता उन्हीं में होती है जो बहुत डीप तरीके से, बहुत विस्तृत तरीके से आर्टिकल्स को खोलकर, आर्टिकल्स को एनालिसिस कर कर पढ़ा हो, वही उत्तर देने की स्थिति में होता है। ठीक है, तो ये आपकी वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत कुछ मुद्दे हैं। देखिए, अब इसी पर उच्चतम न्यायालय ने कुछ निर्णय भी दिया है, कुछ टिप्पणियां भी की हैं वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर। देखिए, जब भी आर्टिकल्स, जब भी सुप्रीम कोर्ट की बात आती है और सुप्रीम कोर्ट जब भी किसी मामले पर अपनी टिप्पणी देता, अपनी जजमेंट सुनाता है, अपनी, अपनी राय रखता है, तो वो राय UPSC के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, वो क्या राय है वो अब हम आगे देखते हैं। चलिए इसे इरेज करता हूं और प्लीज़, अ, comment सेक्शन में ये ज़रूर बताएं कि पढ़ाने का तरीका कैसा है और आपको क्या जो मैं आप ये डिलीवर कर रहा हूँ, आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, वो मैं समझा पा रहा हूँ या कोई दुविधा है आपको, वो comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर, अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाएं, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक भी शेयर करें और ताकि हम आपको पूरी UPSC की क्लासेस फ्री में मुहैया करा सकें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अब इस पर क्या है, उच्चतम न्यायालय ने कुछ, अ, क्या किया, अ, निर्णय दिया इसी मुद्दे पर, वाक एवं स्वतंत्रता के मुद्दे पर। तो भैया उच्चतम न्यायालय ने, देखिए मैं इसे लिख लिख कर भी आपको बता रहा हूं ताकि आप जो मैं लिख रहा हूं वो भी आप लिख लें, ताकि आपके नोट्स भी बनते चलें। देखिए, उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ने, उच्चतम, उच्चतम न्यायालय ने, न्यायालय के द्वारा क्या कहा गया, देखिए उच्चतम न्यायालय के द्वारा कहा गया कि वह अपना निर्णय उच्चतम न्यायालय दे रहा था, विभिन्न निर्णय दे रहा था। उसमें उच्चतम न्यायालय ने कहा कि भैया जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, आप बात को समझे, जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, स्वतंत्रता है उसमें हेट स्पीच, मैं पॉइंट को इसे हाईलाइट कर रहा हूं, हेट स्पीच, इस वर्ड को समझें, ठीक है, हेट स्पीच, जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है इसमें हेट स्पीच का स्थान नहीं है। यानी कि ऐसा नहीं है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में आप कुछ भी जहर, अ, बोल सकते हो, किसी के खिलाफ इतना जहर बोल सकते हो। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता वहीं तक रहती है जब आपके बोलने पर किसी अग-, अगले व्यक्ति को मानी हानि ना हो, हानि ना हो। बात को समझें। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में हेट स्पीच ये जो है ये शामिल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट में कहा नहीं शामिल। क्या नहीं शामिल है? हेट स्पीच नहीं शामिल है। क्यों कहा? क्योंकि उन्होंने कहा कि किसी व्यक्ति के खिलाफ या फिर समुदाय के विरुद्ध, कोई व्यक्ति है, ए व्यक्ति है या फिर कोई ए, कोई बी समुदाय है, इनके विरुद्ध यदि कोई दुर्भावना बढ़ाना, बढ़ाने के पर्पज से, ठीक है, दुर्भावना बढ़ाने के पर्पज से केवल नैतिकता के विरुद्ध, इनके नैतिकता के विरुद्ध अगर कोई ऐसी बातें करता है तो ये बहुत गलत बातें हैं और ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में नहीं आएंगी, ठीक है। और ये भी कहा कि ये लोक व्यवस्था यानी कि हमारी लोक व्यवस्था के लिए क्या है, बड़ी चुनौती है, बड़ी चुनौती है, चुनौती है। तो ये जजमेंट थे किसके, उच्चतम न्यायालय के, सुप्रीम कोर्ट के, जो सुप्रीम कोर्ट ने वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर बोला था। साहब ये देखिए, ये मोटे से हेड, ये हेडलाइन मैंने हेट स्पीच को इसलिए डबल अंडरलाइन किया है क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का निर्णय था, ठीक है। और 2016 में उच्चतम न्यायालय ने एक और बातें कही जो मैं आपको इसे इरेज करता हूँ, इसे प्लीज़ इसे नोट डाउन करते चलें, अपने शब्दों में जरूर नोट डाउन करते चलें आप। 2016 में, 2016 में उच्चतम न्यायालय ने एक और आप क्या क्या किया, महत्वपूर्ण निर्णय दिया। 2016 में एससी ने क्या किया, एक और क्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया। निर्णय देते हुए कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि जो आपकी आईपीसी है, इंडियन पेनल कोड, भारतीय दंड संहिता, आईपीसी, आपका जो इंडियन पेनल कोड है, भारतीय दंड संहिता है, उसकी आईपीसी की धारा, धारा 499, ठीक है, मैं थोड़ा सा पहले इस धारा को बता दूं, उसके बाद निर्णय क्या दिया सुप्रीम कोर्ट ने वो मैं आपको बताता हूं। देखिए, जो आपकी आईपीसी इंडियन पिनल कोड की धारा 499 वो कहती है मानहानि का मुद्दा इसमें आता है कि अगर आप किसी को मानहानि, आपके बोलने से किसी को, को मानहानि होती है तो उस पर कुछ दंडात्मक कार्रवाई होती है, ठीक है। तो ये धारा 499 है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने 2016 में निर्णय देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो आईपीसी की धारा 499 है, इसको क्या कहा सुप्रीम कोर्ट ने, इसको सुप्रीम कोर्ट ने संवैधानिक माना, संवैधानिक, संवैधानिक माना, ठीक है। इसके खिलाफ, इसके अनुसार जो है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में इन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता स्वतंत्रता में किसी किसी को मान हानि मानहानि की स्वतंत्रता नहीं है। बात को समझे, वही बात है ना, धारा 499 जो आईपीसी की है, क्या कि डिफेम वाली धारा, कि अगर आप किसी को मानहानि पहुंचाते हो तो आप पर दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाँ भैया, जो आईपीसी धारा, आईपीसी की धारा 499 है वो बिल्कुल संवैधानिक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल जायज है, बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशनल है। और कहा कि भैया अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में किसी को मानहानि की स्वतंत्रता, यानी कि आप बोलने की स्वतंत्रता में अगर आप ये, ये चाहें कि आप किसी के मन पर हानि पहुंचा सकते हैं, इसकी स्वतंत्रता है, तो नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो उच्चतम न्यायालय ने धारा 499 आईपीसी की को संवैधानिक करार दिया। ठीक है, तो बात को समझें, ये जजमेंट्स होते हैं सुप्रीम कोर्ट के, और जब आप आपका आप आंसर करते हो, आप आपके आंसर में कुछ पॉइंट्स डालते हो, तो ये जो जजमेंट्स हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। और जब ये जजमेंट्स एग्जामिनर के सामने जाती है तो एग्जामिनर को भी लगता है कि आप इस अनुच्छेद, इस आर्टिकल की डेवलपमेंट से आप वेल अवेयर हो, अच्छे से जानते हो, और यही वजह है कि कुछ कुछ इस तरह के ही पॉइंट्स आपको मार्क्स दिलाते हैं। ठीक है, यही वजह है कि आपको अन्य से अलग करते हैं, अन्यथा तैयारी तो बहुत बड़ी संख्या में लोग कर रहे हैं। चलिए, तो ये उच्चतम न्यायालय ने क्या कहा, ये सारी चीज़ें कहीं। ठीक है, और जो आईपीसी की धारा 499 है वो मैंने बताया ही कि भैया इसके अनुसार क्या होता है, ये दंडनीय अपराध है और इसके अंतर्गत आपको क्या होती है, 2 वर्ष की सजा हो सकती है या 2 वर्ष से ज़्यादा की सजा हो सकती है। यदि, यदि क्या हुआ, यदि आपने ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया, ऐसे कुछ वक्तव्य बोल दिए जो किसी के खिलाफ जाते हैं, तो वो सीधा आपके पास कहाँ जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट जा सकता है और कोर्ट में जाकर ये पैरवी लगा सकता है कि मानहानि का मुकदमा आप कर, कर सकता है। ठीक है, तो ये उच्चतम न्यायालय, देखिए न्यायालय ने और भी बातें कही हैं इस पर, ये बातें बहुत इंपॉर्टेंट है और ये नोट डाउन करते चलें, आपको पता होने चाहिए ये जजमेंट जितने हैं। ठीक है, देखिए सुप्रीम कोर्ट के अनुसार जो है वो सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि जो आपकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, ये जो सुप्रीम कोर्ट है वो कहता है कि जो आपकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है यानी कि बोलने की स्वतंत्रता है, उसमें असहमति अथवा मतभेद हो सकता है। बात को समझिए, मैं थोड़ा सा लिखता हूं। कहता है सुप्रीम कोर्ट की असहमति व मतभेद, मतभेद हो सकता है, मान लीजिए इसको मैं समझाता हूँ। सुप्रीम कोर्ट कहता है कि मान लीजिए आपके ए पर्सन है, आप कोई मान लीजिए कोई आप जेठालाल हैं, आप जेठालाल हैं और ये है भिड़े, कोई एक नाम मैं देता हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर भिड़े। अब ये जेठालाल जो है, जेठालाल अगर कुछ शब्द बोलता है, कुछ बातें कहता है, ठीक है, तो और मान लीजिए जेठालाल ने कहा कि आ, मैं आ, कुछ भी स्टेटमेंट देता है जेठालाल जो भिड़े को पसंद नहीं आती हैं ये स्टेटमेंट, और भिड़े को पसंद नहीं आती है, तो ये स्टेटमेंट ऐसा नहीं है भिड़े इससे असहमत हो सकता है इसके स्टेटमेंट से, ठीक है। मान लीजिए जेठालाल ने कहा कि आ, भारत की राजधानी दिल्ली नहीं अहमदाबाद होनी चाहिए थी। जेठालाल ने, भिड़े ने कहा, जेठालाल ने कहा भारत की राजधानी जो है दिल्ली नहीं होनी चाहिए, वो क्या होनी चाहिए, अहमदाबाद होनी चाहिए। भिड़े इस बात से असहमत है कि नहीं भैया मैं ये तो नहीं होने, तो इस ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो असहमति है, मतभेद, वो तो होना ही चाहिए, वो होना ही चाहिए। लोकतंत्र अच्छे लोकतंत्र में असहमति और मतभेद की का स्थान जरूर होना चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि असहमति के नाम पर किसी की प्रतिष्ठा पर हमला करना अतार्किक है। बात को समझें। अब देखिए ये तो बातें हो गई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये तो मतभेद जो है, असहमति मतभेद तो सही है, वैलिड है, लेकिन इसके इसके आ, इसके पर्दे पर आप अगर असहमति के नाम पर किसी की प्रतिष्ठा पर प्रतिष्ठा पर और हमला करते हैं, प्रतिष्ठा पर हमला करते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, इनवैलिड है, अतार्किक है, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या है। अब मान लीजिए जेठालाल यही कह दे कि भिड़े जो, जेठालाल कह दे कि भिड़े जो ये जो आ, जो तेरे सर पर बाल नहीं है ना, बाल को लेकर कुछ टिप्पणी कर दे। सब मान लीजिए भिड़े के सर पे कोई बाल नहीं है, भिड़े टकला है, उसके सर पर बालों की संख्या कम है, तो जेठालाल कह दे उसके बालों पर कुछ टिप्पणी कर दे, तो ये असहमति और मतभेद की स्थिति नहीं होगी। ये जेठालाल भिड़े की प्रतिष्ठा पर हमला कर रहा है जो कि अतार्किक है। बात को समझे। उच्चतम न्यायालय ने इसे ब्रीफ किया, कहा कि भैया कि असहमति अथवा मतभेद तो हो सकता है, लेकिन असहमति के नाम पर किसी की प्रतिष्ठा पर हमला करना अतार्किक है, इनवैलिड है। बात को समझे, ठीक है। तो उच्चतम न्यायालय ने ये सारी चीजें कही, ठीक है। अब देखिए उच्चतम न्यायालय ने और भी ब्रीफ किया इसे, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने और भी ब्रीफ किया, Art19 के अंतर्गत ये सारी चीजें हैं, सुप्रीम कोर्ट ने और इसे ब्रीफ किया और ये यहां तक सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि प्रतिष्ठा का अधिकार, बहुत बड़ी बात सुप्रीम कोर्ट ने कही है, ठीक है, आप इसे कोट करें अपने उत्तर में, बेझिझक कोट करें। लिखा, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि प्रतिष्ठा का अधिकार प्रतिष्ठा का अधिकार जीवन के अधिकार का एक भाग है। अब देखिए, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने इतनी बड़ी स्टेटमेंट यहाँ पे दे दी, कह दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि प्रतिष्ठा का अधिकार, यानी कि अगर आपके प्रतिष्ठा पर कोई आ, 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 आपको चोट पहुंचाता है तो इसका ये मतलब हुआ कि आपके जीवन के अधिकार पर भी वो चोट पहुंचा रहा है, यानी कि सीधा का सीधा हत्या करने का प्रयास है, जीवन के अधिकार के विरुद्ध जा रहा है यदि आपके प्रतिष्ठा पर कोई छेड़छाड़ कर रहा है, प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रहा है, आपकी प्रतिष्ठा पर कुछ अतार्किक बातें कोई कर रहा है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि प्रतिष्ठा का अधिकार जीवन के अधिकार का ही एक भाग है, और ये भी कहा कि, मैं पेन ले रहा हूं, ये भी कहा कि आ, इसके अनुसार उन्होंने कहा कि मानहानि करना, बात को समझिए, कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि मानहानि करना केवल केवल अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की स्वतंत्रता का हनन का हनन नहीं है, नहीं है, बल्कि बल्कि थोड़ा सा ओवर हैंड राइटिंग हो रही है, आप, मैं बोल रहा हूँ, आप नोट डाउन करते चलते हैं, चलेगा। बल्कि कहा, बल्कि जीवन के अधिकार का भी विरोधी है, बल्कि जीवन के अधिकार अधिकार का भी विरोधी है। मैं इसे बोल रहा हूं, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। कहा बल्कि जीवन के अधिकार का भी विरोधी है। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही बड़ा जजमेंट दिया, जिसमें कहा कि प्रतिष्ठा का अधिकार जीवन के अधिकार का भी एक भाग है। तो भैया पूछ लिया गया 19 स्वतंत्रता का अधिकार, अगर भैया यही पूछ लिया गया कि 19 में क्या आता है, जीवन का अधिकार का भाग है कि नहीं है। अब आपका माइंड घूम रहा है कि भैया आर्टिकल 21 है जीने का अधिकार, तो भैया 19 में कहाँ बातें आ जा रही हैं? नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई कि प्रतिष्ठा का अधिकार जीवन का अधिकार का एक भाग है, ठीक है। इस इनडायरेक्ट वे में जीवन का अधिकार, अगर आपके प्रतिष्ठा पर कोई हमला करता है तो आप ये मानकर चलिए आपके अधिकार, आपके जीवन के अधिकार पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा हो रहा है, खड़ा कर रहा है, ठीक है। अब देखिए ये पॉइंट्स, ये, ये सुप्रीम कोर्ट ने कुछ कोर्ट जजमेंट दिए, ठीक है। अब देखिए प्रेस की स्वतंत्रता पर भी एक प्रश्न खड़ा होता है, इसे मैं इरेज करता हूं। प्रेस की स्वतंत्रता एक मुद्दा आता है, एक आपका टॉपिक आता है प्रेस की स्वतंत्रता। थोड़ा सा देखिए, प्रेस की स्वतंत्रता और मानहानि का विषय, मैं हेडिंग डालता हूं प्रेस की स्वतंत्रता और मानहानि, मानहानि का विषय। चलिए देखिए, देखिए जो हमारा लोकतंत्र है, हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देश में प्रेस की स्वतंत्रता का निर्णायक महत्व होता है, आप सभी जानते हैं। और मानहानि को दंडनीय अपराध बनाने से प्रेस की जो स्वतंत्रता है वो प्रभावित हो गया, आप सभी जानते हैं। मान लीजिए कि आ, बोलने की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध कभी लगा दिए, जैसा कि बोलने की, मैं इसे दूसरे स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता पर मान लीजिए प्रतिबंध लगाया गया है कि कुछ कुछ मुद्दे पर आप नहीं बोल सकते, तो लेकिन बोलने की स्वतंत्रता पर अगर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, कुछ मुद्दों पर लगाया जा सकता है जैसा कि हमने पहले देखा, तो बोलने की स्वतंत्रता पर अगर प्रतिबंध लगाया जा सकता है तो इसका गलत तरीके से इस्तेमाल भी किया जा सकता है। तो जब गलत तरीके से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, दंडनीय अपराध है, अगर आप गलत बोलते हो, कुछ इस तरह से बोलते हो तो दंड के अपराध में भी चला जाता है वो। तो बोलने की स्वतंत्रता में जो है ये दंडनीय अपराध है। तो प्रेस की स्वतंत्रता कहा जाता है, इसमें प्रेस की स्वतंत्रता भी क्या होगी, बाधित होती है, ठीक है। प्रेस की स्वतंत्रता क्या होती है, इसमें प्रभावित होती है, प्रभावित होती है या होगी, ठीक है। क्योंकि जो पत्रकार हैं उस टाइम, वो पत्रकारों को, पत्रकारों के जो समक्ष मानहानि का भय हरदम सताएगा, यानी कि पत्रकार समझ लेगा, मान लीजिए सरकार किसी ए पार्टी की चल रही है और ये ए पार्टी की सरकार और कोई मान लीजिए कोई समूह है, ग्रुप मीडिया समूह है, बी समूह, तो ये जो सरकार चल रही है ए सरकार, मीडिया समूह ए सरकार के खिलाफ लिखना ना ही लिखेगा उसके खिलाफ, ना ही बोलेगा। क्यों नहीं बोलेगा? क्योंकि भैया कहीं प्रेस की स्वतंत्रता प्रभावित के मामले में, सॉरी आप मानहानि के मामले में कहीं दंड ना दे दिया जाए। तो भैया ये क्या है, ये कुछ नेगेटिव बातें हैं कि ये जो बोलने की स्वतंत्रता पर जो प्रतिबंध है वो प्रेस की स्वतंत्रता पर भी कुछ संकुचित तरीके से ये कहीं ना कहीं इसे लगाम लगाता है, इस पर इसकी निगेटिविटी को उजागर करता है, इस प्रेस की स्वतंत्र, बोलने की स्वतंत्रता पर जो प्रतिबंध है, ठीक है। तो ये जो है इस पर हम ये कह सकते हैं कि जो मानहानि को दंडनीय अपराध जो बनाया गया है, हम कंक्लूजन के तौर पर ये कह सकते हैं कि जो मानहानि यानी कि जो बोलने की स्वतंत्र, बोलने पर अगर किसी ने गलत बोल दिया तो इसे दंडनीय अपराध बनाया गया है, ठीक है, दंडनीय अपराध बनाया गया है, ठीक है। तो ये दंडनीय अपराध की जगह, इसकी जगह इसे सिविल अपराध बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं? सिविल अपराध बना सकते हैं, ठीक है। बनाने की मांग कर की जा सकती है, की गई थी, इससे पहले की भी गई थी और अभी भी करी जा सकती है। तो इसे दंडनीय अपराध की जगह सिविल अपराध का मामला चलाया जा सकता है, चलाया जाना चाहिए, ठीक है, ऐसे ऐसी मांग की गई, ठीक है। तो अब ये निष्कर्ष हम देखते हैं कि कंक्लूजन क्या निकलता है। जो हम अभी सारे डेवलपमेंट्स को हमने देखा, हमने पढ़ा, हमने इसे नोट डाउन किया, उसका कंक्लूजन क्या है, निष्कर्ष के तौर पर हम क्या देखते हैं, इसका कंक्लूजन क्या है। देखिए देखिए जो कंक्लूजन है आपका, वो निष्कर्ष के तौर पर आप, मैं चूंकि आपके नोट्स भी आप बनाते चलें और कमेंट सेक्शन में ये भी बताएं कि पढ़ाने का तरीका कैसा है। निष्कर्ष आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं। निष्कर्ष के रूप में आप ये कह सकते हैं कि न्यायालय के अनुसार जो लोकतंत्र में असहमति, देखिए देखिए जो अब मैं इसको निष्कर्ष को आपको बताता हूं, लेकिन मैं इससे पहले बता दूं, देखिए आपके UPSC के एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट है आंसर राइटिंग करना, ठीक है। और आंसर राइटिंग कैसी होती है, जब आप पढ़ रहे होते हो, यानी कि आंसर राइटिंग कोई अलग अलग भाग नहीं है, अलग सेगमेंट नहीं है, ये ये आपके पढ़ने, जब आप पढ़ाई के दौरान ही ये किया जाने वाला एक प्रोसेस है, समझ रहे हैं। यानी कि अभी अभी आप पढ़ रहे हैं, आप अपने नोट्स बना रहे हैं। नोट्स बनाने का यही मतलब है कि आपकी आंसर राइटिंग शुरू हो गई है। लोग कहते हैं खुद के नोट्स बनाना, खुद का नोट्स यही होता है। जब आप खुद का मतलब क्या होता है, कोई एक पन्ना उठाया आपने, पेज उठाया, मैंने आपको यहाँ पे क्लास दी और आपने क्या किया, उस क्लास को लेने के बाद अपने शब्दों में फिर लिखना शुरू कर दिया आपने, इसी को तो आंसर राइटिंग कहते हैं। यहीं से तो आपका डेवलप होगा आपके आंसर लिखने का तरीका, ठीक है। अच्छा उत्तर आप आप पहले दिन लिख रहे हो, आप तीन सौ पैंसठवें दिन पे पहुंचोगे, चार सौ दिन पे पहुंचोगे, उस समय आप बहुत अच्छी नोट्स बनाने की स्थिति में हो जाओगे और आपका जो उत्तर होगा वो बहुत ही क्या होगा, बहुत ही प्रभावी होगा, ठीक है। तो यही वजह है कि जब मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, जो आपको यहाँ पे लेक्चर के समय जो मैं यहाँ पे लिखता हूँ उसे भी नोट डाउन करते चलें और अपने शब्दों में, कई बार मैं आ, समझाने की कोशिश में आपको लिखवाता भी नहीं, यहाँ पे लिखता भी नहीं, तो उसे आप अपने शब्दों में भी, जो मैं बोल रहा हूँ उसे आप अपने माइंड में रखकर अपने शब्दों में भी उसे लिखने की कोशिश करें और अपने नोट्स बनाने की कोशिश करें। चलिए निष्कर्ष के रूप में हम इन सारे डेवलपमेंट्स को देखते हैं कि क्या, कैसे और क्या कहा जा सकता है इस निष्कर्ष में। देखिए देखिए जो न्यायालय है वो न्यायालय ने कह तो कह दिया अभी उसके अनुसार कि लोकतंत्र में असहमति और मत भिन्नता जो है वो आवश्यक है, यानी कि जैसे कि असहमति असहमति और क्या है, और आपकी <clears throat> मत भिन्नता, मतलब मत भिन्नता, यानी कि किसी का मत कुछ और हो सकता है, आपका कुछ और, आपके भाई का कुछ और, आपके दोस्त का कुछ और, तो ये अलग-अलग सबके अपने मत हो सकते हैं और असहमति भी हो सकती है किसी विषय पर, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने तो कह दिया लोग कि लोकतंत्र में जो है असहमति और मतभिन्नता ये जो जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है। अगर लोकतंत्र है तो ये बिल्कुल जरूरी है, नहीं है तो इसका मतलब लोकतंत्र पे कहीं प्रश्न चिन्ह खड़ा हो रहा है, लोकतंत्र खतरे में है, ठीक है। अगर असहमति ही खत्म हो जाएगी, मतभिन्नता ही खत्म हो जाएगी, एक तरफ आ, सभी एक स्वर में बोलेंगे तो वहाँ पे तो ऐसा होगा ही कि कहीं ना कहीं इस पर खतरा है, ठीक है, लोकतंत्र पर, ठीक है। तो लेकिन ये कहा गया असहमति और मतभिन्नता तो आवश्यक है, जरूरी तो है ये, लेकिन लेकिन लिखा इस पे ये भी कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि असहमति के नाम पर किसी व्यक्ति के प्रतिष्ठा पे हमला उसके जीवन के अधिकारों पर हमले की भांति है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, जो मैं इससे पहले भी बताया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भैया कि अगर प्रतिष्ठा पर हमला है, कंक्लूजन के रूप में ये मैं बता आपको बता दूं, किसी व्यक्ति के प्रतिष्ठा पर अगर हमला कर रहे हैं तो जीवन, उसके जीवन पर हमला है, ठीक है। जीवन पर क्या है, जीवन पर हमला है, जो मूल अधिकार में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, समझ रहे हैं। जो ये क्या है, हमारे जो मूल अधिकार मिले हैं, फंडामेंटल राइट्स मिले हैं, मूल अधिकार में ये क्या है, सबसे महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण है। अब एक बात बताइए मुझे, हमारे जितने फंडामेंटल राइट मिले हैं, मूल अधिकार मिले हैं, जिसमें मिले हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट सीधा सब बत्तीस के तहत जा सकते हैं, आप कोई मामला आया आपको, आपके पास, आपके मूल अधिकार का हनन हुआ, आपके अनटचेबिलिटी का मामला हो गया, सबके लिए समानता की मामला, और सबके लिए कानून एक है, बहुत सारे जो आपके जो फंडामेंटल राइट हैं वो सारे दिए गए हैं। लेकिन उसमें एक आर्टिकल ये है कि जीवन जीने का अधिकार, जीवन पर आपके हमला, मान लीजिए आपका जीवन रहा ही नहीं तो ये सारे फंडामेंटल राइट किस काम के रहेंगे। मान लीजिए आप, आपकी मौत हो जाती है, आपको किसी ने मार दिया, तो भैया ये जीवन, आपका जीवन जब रहा ही नहीं तो ये आपके पास फंडामेंटल राइट का मतलब ही नहीं। तो सबसे मुख्य बिंदु क्या है, सबसे मुख्य बात यह है कि जीवन पर हमला जो है ये मूल अधिकार का ये सबसे महत्वपूर्ण मामला है, ठीक है। यानी कि अगर आप किसी की प्रतिष्ठा पर आ, हमला करते हो तो उसके जीवन पर हमला आ, के बराबर है ये, और ये, ये जीवन पर हमला सबसे मूल अधिकार का सबसे महत्वपूर्ण क्या है, भाग है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण पार्ट है, समझ रहे हैं बात को। तो ये आपके निष्कर्ष के तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने, न्यायालय ने ये बातें कही, ठीक है। तो चलिए, मुझे उम्मीद है कि Art19 अभी और भी बहुत ब्रीफ में है, जिसे मैं कल आपको बताने की कोशिश कोशिश करूंगा, जिसमें राष्ट्रद्रोह का मामला है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और राष्ट्रद्रोह, दे, देशद्रोह का जो मामला है वो कैसे है, कैसे इसके मामले में, देशद्रोह के मामले में सुप्रीम कोर्ट न्यायपालिका ने क्या निर्णय दिया, कैसे दिया, किस तरह से जेएनयू का मामला आया, राष्ट्रद्रोह के को व्यवहारिक मुद्दे से कैसे जोड़ा जाना चाहिए, ये सारे मामले आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है, करंट का मुद्दा होता है। तो ये सारे टॉपिक्स हम कल देखेंगे, इसी Art19 को और एक्सपेंड करेंगे और ब्रीफ में पढ़ेंगे। चलिए, आज हम इस सेगमेंट में हमने Art19 के कुछ पार्ट्स को जाना।
और जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे फ्री में तैयारी करना चाहते हैं वो यहाँ से हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आप हमें अभी तक सुन रहे हैं, अभी तक क्लासेस कर रहे हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें, फेसबुक पर शेयर करें, एफबी पर शेयर करें, टेलीग्राम पर शेयर करें। टेलीग्राम पर हमारी जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी आप जुड़ सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो दिया गया है, लिंक पर जाकर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको फ्री क्लासेस की सारी जानकारी मुहैया करा दी जाएंगी, क्लासेस किस तरह से होंगी, क्या कैसे होंगी, सारी जानकारी मुहैया कराई जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें हैं और एक वीडियो के माध्यम से, फेस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जल्द ही ये सारी प्रोसेस बताऊंगा कि क्लासेस कैसे होंगी, किस तरह से होंगी, किस क्या टाइमिंग होगी, किस और क्लासेस और सब्जेक्ट की कैसे कैसे होंगी, किस ड्यूरेशन में आपके कोर्स को कंप्लीट करा जाएगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन कुछ ही कपल ऑफ डेज में या फिर विद इन ए वीक आपको ये इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। ठीक है, तो इस वीडियो को अगर आप थोड़ा भी अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना ना भूलें। चलिए इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।